तो वोटर गंगा किनारे वाला भी सबकी किस्मत बनाने वाला है, क्योंकि पांच पांच राज्यों से होकर गुजरती हैं गंगा और हम अलग अलग शहरों में जाकर पूछ रहे हैं वहां के वोटरों से कि इस बार उनके मन में है क्या। उत्तराखंड से आते हुए पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अलग अलग शहरों से, अलग अलग लोकसभा क्षेत्रों से गढ़मुक्तेश्वर में इस समय हम हैं, जो कि वैसे तो जिले के तौर पर हापुड़ में आता है, लेकिन लोकसभा क्षेत्र के तौर पर यह पड़ता है अमरोहा में। दूसरे दौर में यहाँ पर चुनाव होने वाले हैं। क्या मुद्दा है यहाँ का?
ये केवल राष्ट्रीय मुद्दा हमारे लिए महत्व, वो भी
आपके लिए राष्ट्रीय मुद्दा, आपके लिए देश हित के लिए, आपके लिए
देश हित के लिए।
शिक्षा और रोजगार।
शिक्षा और रोजगार। आपको लगता है यहाँ पर रोजगार और शिक्षा की व्यवस्था सही है?
शिक्षा के लिए हमें हापुड़ जाना पड़ता है। हापुड़ एकमात्र ऐसा कॉलेज है, दसवीं डिग्री कॉलेज, जिसमें शिक्षा के लिए हैं। बाकी और तो फिर मेरठ है, गाजियाबाद है, ये हैं।
आसपास में बहुत कुछ है, यहाँ पर नहीं है। नौकरी के लिए भी बाहर ही,
नौकरी के लिए भी बाहर जाना पड़ता है।
आप बताइए।
राष्ट्रहित के लिए हम लोग यहाँ पे आए हैं।
राष्ट्रहित के लिए आप वोट देंगी। तो कुल मिलाकर ये जानना भी जरूरी है कि यहाँ पर बदलाव क्या हुआ है। बदलाव हुआ है यहाँ पर?
यहाँ कोई बदलाव नहीं हुआ।
बदलाव नहीं हुआ है। घाट में मुझे निजी तौर पर एक बदलाव दिखा है कि मिट्टी का घाट था, वो अब वहां पर मुझे सीमेंटेड चीजें दिख रही हैं। और क्या बदला है?
और कुछ नहीं बदला। रेत का आप टीले दो हो गए हैं, पहले एक था, सामने आप देख सकते हैं। और बाकी जो सांसद महोदय हैं हमारी विधानसभा में नहीं आते हैं।
आपकी विधानसभा में नहीं आते हैं। बताइए आप।
कभी कभी आते हैं, कभी कभी नहीं आते हैं। और ये ये पुल बना था, ये पुल बंद हो गया। बनने के बाद इसकी मरम्मत हुई थी। मरम्मत होने के बाद इस पर एक दिन गाड़ी चली थी और ये बंद हो गया। सड़कें उखड़ गई हैं, मतलब प्रॉपर जो काम है वो क्वालिटी का मटेरियल यूज़ नहीं किया।
योगी जी स्वयं यहाँ दो बार आ चुके हैं और सिर्फ उन्होंने 24 घंटे बिजली के लिए कहा था, वो भी नहीं आ रही है।
आई कितने घंटे आ रही है?
दस बारह घंटे लगभग।
और पहले कितनी आती थी?
पहले भी यही हाल था।
योगी जी कहते जाते हैं, काम कम करते हैं।
अच्छा।
इतनी नौकरी निकाली, एक भी पूरी नहीं हुई उनसे ना। दूसरी बात ये, आपने पूछा यहाँ क्या बदलाव हुआ, यहाँ कुछ बदलाव नहीं हुआ। यहाँ ट्रेन नहीं रुकती थी पहले, आज भी नहीं रुकती है। तीर्थ नगरी है, कहते हैं विकास करेंगे, हरिद्वार बनाएंगे। आप स्टॉपेज बस का ऊपर था, वो दो किलोमीटर आगे कर दिया, और तो पब्लिक कैसे आएगी यहाँ?
पहले गंगा जी साफ़ नहीं थी, अब बिल्कुल क्लियर है। पहले पोलोथीन आती थी, अब पोलोथीन भी नहीं है। कचरे की सफाई हुई है, पहले से बहुत साफ सुथरा है, बिल्कुल हम संतुष्ट हैं। योगी जी
संतुष्ट हैं। आप
यात्रियों के साथ यहाँ बहुत छीना झपटी होती है, जो कपड़े वगैरह बांटने आते हैं उनके साथ बहुत बदतमीजी होती है।
अच्छा, ये स्थानीय लोगों को ठीक करना होगा ना?
हाँ, पुलिस प्रशासन भी इसमें कुछ नहीं करता है।
पुलिस को पकड़ना होगा उन लोगों को जो छीना
नहीं पकड़ते, कुछ नहीं करते।
यहाँ पर समस्या कोई नहीं है। यहाँ के लोग सभी जो समस्या को खुद हल कर सकते हैं, वो खुद पीछे हटते हैं समस्या हल करने से। समस्या यहाँ के लोगों को खुद पैदा की हुई है। आप देखिए अतिक्रमण है घाट पे, आप नहीं आए अतिक्रमण लगाने, जो लोकल के लोग हैं उन्होंने अतिक्रमण फैला रखा है।
यहाँ खेलने के लिए मैदान की व्यवस्था नहीं है।
आप खिलाड़ी हैं, क्या खेलते हैं?
क्रिकेट।
क्रिकेट खेलते हैं, मैदान नहीं है यहाँ पर।
ये पहली
आप बताइए।
संतुष्ट हैं
संतुष्ट हैं आप। आप?
जी बिल्कुल संतुष्ट हूँ।
आप बताइए।
संतुष्ट हैं।
आप? आप भी संतुष्ट हैं। आप संतुष्ट हैं। आप?
सरकार से संतुष्ट हैं। जो नुमाइंदे हैं उनसे संतुष्ट नहीं
सांसद से नहीं है। नुमाइंदे से नहीं।
सांसद जी से नहीं है वो दिल्ली के रहने वाले हैं हेलीकॉप्टर से सीधा अमरोहा में उतरते हैं वो। ये पुल भी पार नहीं करते वो कभी तो उन्हें पता चले टूटा हुआ है काफ़ी समय से। वो नहीं आए दोबारा आप आ गए।
दूसरी बार आई हैं वो दो बार नहीं आए। दो साल में
नहीं नहीं मैं और मुझे आने के बाद जो आँखों से मुझे जो यहाँ पर जो लोगों ने तकलीफ अपनी बताई थी इस पुल को लेकर वो आज भी कायम है। ये ये आज भी कायम है लोगों का विश्वास भी कायम है तो उस विश्वास पर खरे उतरना
बिल्कुल ज़रूरी है मोदी जी से उम्मीद है। यहाँ पर हमारे सबसे बड़ी समस्या ये है मैडम कि हम सिर्फ दिल से अपना काम लेते हैं दिमाग से काम हम कम लेते हैं। क्योंकि जब बात वोटों की आती है हम सिर्फ मोदी जी को देखते हैं और बटन दबा देते हैं। लेकिन जो स्थानीय लोग जो सांसद हैं उनके यहाँ कोई भी काम नहीं है। मैं अभी आपसे बोल रहा था आप यहाँ पर विधानसभा चुनाव में आई लोकसभा में आई लेकिन सांसद जी यहाँ पर दो बार हमें दर्शन देने नहीं आए।
सांसद जी यहाँ पर नहीं आए।
मैम नए नए वादे सुनने को तो मिलते हैं बट प्रगति दिखाई नहीं देती। कार्य होता हुआ नज़र नहीं आता।
गंगा जी की अविरलता निर्मलता।
निर्मलता में तो सुधार हुआ है पहले से काफ़ी सुधार हुआ है और गंगा में निर्मलता बढ़ी भी है और सो लोग यहाँ पर स्नान करने के लिए बहुत बहुत दूर से आते भी हैं और यहाँ गंगा जल भी ले जाते हैं और गंगा जल शुद्ध होता है यहाँ का। गढ़मुक्तेश्वर का तीर्थ का तो नाम है गढ़मुक्तेश्वर का और अस्थि विसर्जन केंद्र भी है यहाँ पर।
और बेहतर होना चाहिए आपके हिसाब से। आप बताइए।
जी मोदी जी को चाहते हैं हम तो।
मोदी जी को चाहते हैं सांसद को चाहते हैं?
नहीं मोदी जी को।
मोदी जी को चाहते हैं।
सांसद जी से शिकायत है मोदी जी से नहीं।
अरे सुन मेरे भाई किसी चक्कर में अब तू न आ आ आ जरा वोट तू करके इस देश को आगे बढ़ा बढ़ा बढ़ा। ऐसा सीधा साधा मैं ऐसा भोला भाला हाँ। ऐसा सीधा साधा मैं ऐसा भोला भाला आकर के जो तूने वोट नहीं डाला फिर कैसे ही फिर कैसे ही करेगा कमाल। हो वोटर गंगा किनारे वाला हो वोटर गंगा किनारे वाला।
जो हापुड़ से हमारे साथ हैं और आ, हमारे सहयोगी जो कि अमरोहा क्षेत्र देखते हैं। तो यहाँ पर असमंजस इसलिए तो नहीं हो जाता है कि जिला एक है और लोकसभा एक है।
नहीं असमंजस की ऐसी कोई बात नहीं है यहाँ विधानसभा तो गढ़ लगती है लेकिन सांसद चूँकि बहुत कम इधर आ पाते हैं वोटर तो यहाँ भी हैं लेकिन कम आने की वजह से यहाँ के पब्लिक में काफ़ी रोष है उनके।
पूरी विधानसभा सीट है ऐसे थोड़ी इग्नोर कर सकते हैं।
नहीं कई विधानसभाएँ होने के बावजूद जो है सांसद को काफ़ी एरिया मिलता है। अब प्रॉपर सब जगह सांसद पहुँच भी नहीं पाते।
लेकिन ये तो इम्पोर्टेंट सेंटर हो जाता है ना क्योंकि देखिए कितना देश भर से अलग अलग तरह से लोग आते हैं।
विदेश से भी आते हैं लोग विदेश से भी अस्थियाँ लेकर आते हैं यहाँ पर लोग।
हाँ विदेश से
गंगा गंगा जी का हमारे गढ़मुक्तेश्वर का यही दुर्भाग्य है कि यहाँ पर रोजगार भी नहीं है और सुविधाएं नहीं है कुछ भी, जबकि
जबकि इसका विकास हो सकता है, कम से कम हरिद्वार के स्तर पर इसे लाने का प्रयास यहाँ पर हो सकता है।
देश एक स्थिर सरकार चाहता है और यदि गठबंधन की सरकार आएगी तो देश देश के साथ देश के साथ इस देश के लोग भी पूरी तरीके से बर्बाद हो जाएंगे और देश बिल्कुल स्थिर नहीं रहेगा और ना ही देश में बदलाव होगा, ना ही देश आगे बढ़ पाएगा।
चलिए, आपकी आपकी राय है ये।
देखो, हमारी राय ये है कि आज तो कोई नेता योगी मोदी के बराबर का नहीं आया ना आएगा।
और ना आएगा, आने वाले समय में कोई नेता नहीं आएगा ऐसा।
बहुत विकास है उनकी वजह से।
हमारे मोदी जी तो ऐसे हैं, हम ब्राह्मण हैं, पंडित का काम करते हैं।
आप क्या करते हैं?
हाँ।
पूरा बदलाव है और मेरे परिवार से भी पहली बात तो राष्ट्र हित में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं मोदी जी और मेरे परिवार से कई बंदे आर्मी में हैं और जो क्या पुलवामा का हमला हुआ तब भी उनका तीन बंदे हमारे जम्मू में पोस्टेड थे, तो उसके लिए हमें बड़ा उनसे धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने
आपको लगा कि जो कार्रवाई हुई सरकार की तरफ से वो अच्छी
अच्छी हुई, क्योंकि हम पूछते रहते हैं, हमारे तीन बंदे अभी जम्मू में पोस्टेड हैं तो पूछते हैं कि बहुत अच्छा काम चल रहा है, हमारी सेना के लिए बहुत अच्छे हाथ खुले हुए हैं इस समय।
आप बताएं, गढ़मुक्तेश्वर में पहले जो दिक्कतें थी वो
पहले से कम है। जैसे हमारे यहाँ आसपास हमारे पांच गांव ऐसे थे जिनमें बिजली बिल्कुल नहीं थी, अंधेरा छाया हुआ था और कारण ये था कि उसमें हम खंबे या लाइन नहीं खींच सकते थे क्योंकि जब पानी आता था तो वो बह जाता था। तो माननीय सांसद जी ने उसके लिए कार्य किया और उन गांवों को जो बिजली रहित थे वो सौर ऊर्जा के माध्यम से प्रकाशित किए। आज हमारी अमरोहा लोकसभा के अंदर कोई गाँव ऐसा नहीं है जहाँ बिजली ना हो।
ये घाट पे नया निर्माण है, ये जो टॉयलेट और ड्रेस चेंज वाला,
देखिए, ये माननीय मोदी जी की सरकार में ही संभव हो सका कि ये ब्रजघाट का घाट का निर्माण योगी जी ने कराया है और योगी जी ने ही इसे
आधा निर्माण तो मैंने पिछली बार भी देखा था जब विधानसभा चुनाव में आई।
निर्माण विधानसभा चुनाव के बाद ही योगी जी ने इसे टूरिस्ट पैलेस घोषित कराया है और सरकार की तरफ से यहाँ पर निर्माण हो रहा है।
कोई इंजीनियरिंग कॉलेज नहीं है, कोई भी मेडिकल कॉलेज नहीं है, समस्या बहुत भारी है यहाँ।
अच्छा, तो कितना समय लग जाता है किसी को भी अगर इंजीनियरिंग कॉलेज जाना पड़ता है यहाँ से, क्योंकि आसपास के जो जिले हैं, हाँ,
गाजियाबाद जाना पड़ता है पढ़ाई,
कि, कितना समय लग,
दो घंटे लग जाते हैं।
प्रधानमंत्री तो मोदी चाहिए हमको, देशभक्त प्रधानमंत्री हैं। मैंने आज तक भी ऐसा कोई प्रधानमंत्री नहीं देखा जिसने संसद में जाने से पहले माथा टेका हो। दूसरी बात, सांसद मोहन महोदय जी ने उधर हमारी ये पांच विधानसभाएं हैं, मैं गढ़मुक्तेश्वर विधानसभा में हूँ, हमारी तरफ तो अभी तक कोई ऐसा कार्य हमें नहीं दिखाई दिया। उधर करा होगा लेकिन अभी हमारी गढ़ विधानसभा में कोई इतना कार्य ऐसा नहीं हुआ।
कार्य नहीं हुआ। जनता के बीच रहकर लोगों की समस्या को निदान करें और जो कार्य हैं रुके हुए हैं उन पर ध्यान दें।
जो कार्य रुके हुए हैं और जो मांगे की गई हैं इतने दिनों से, उसके बारे में कुछ करने की आवश्यकता है। ये गढ़मुक्तेश्वर के जो लोग हैं, जो लोग जिनसे अभी तक बातचीत नहीं हुई है, और साथ में मैं, हालांकि आपकी बातों से ये साफ हो गया है कि सांसद को लेकर क्या सोच रहे हैं आप लोग, लेकिन सांसद को नंबर देने की जो हम एक प्रक्रिया अपनी करते हैं ताकि सांसद को भी पता चले कि उनके वोटर उनके बारे में क्या सोच रहे हैं।